इसमें दो खेमे पर एक खेमे में 12 लाग करोड का गपला गोटाला भ्रस्टाचार करने वाली कॉंग्रेस पार्टी है और दूसरे खेमे में 23 साल तक मुख्यमंत्री प्रधान मंत्री रहकर भी जिस पर 25 पैसे का आरोप नहीं है ऐसे हमारे नेटा नरेंद्र मोदी है नरेंद्र मोदी एक और चांदी की चम्मच के साथ पैदा हुए राहूल बाबा है तो दूसरी और गरीब चाय बेचने वाले के घर में पैदा हुआ नरेंद्र मोदी है नरेंद्र मोदी एक और थोड़ी गर्मी बढ़ते ही थाइलेंड और बेंकोक चले जाने वाले छुटी पर चले जाने वाले राहूल बाबा है भाईो बैनों मेरी बात याद रखना मैं भी हूँ आप भी हो छे तारीक को जैसे ही चार को परिणाम समाप्त होगा छे तारीक को राहूल बाबा वेकेशन पर चले जाएंगे वेकेशन पर चले जाएंगे और दूसरी ओर तेईस साल से एक दिन की भी छुटी लिए बगैर दिपावली के दिन भी दिपावली के दिन भी सेना के जवानों के साथ मिठाई खाने वालाया नरेंद्र मोदी है ये दोड़ों के बीच में आप को तर करना है एक और पाकिस्तान को मुह तोड़ जवाब देने वाले नरेंद्र मोदी है और दूसरी और एक कॉंग्रेसी कहते हैं पाकिस्तान का सनमान करो पाक क्यूपाई कस्मीर उनसे नमागो क्यूंकि उनके पास एटम बॉम है अरे मुझे बताओ हिसार वालो एक पाक क्यूपाई कस्मीर हमारा है या नहीं है अरे जोर्जवलो है या नहीं है कॉंग्रेस कहती है पाकिस्तान के पास एटम बैम है उसको छोड़ दो राहुल बाबा मैं महाराज अग्रसेन की भूमी से कहता हूँ कि ये पाक उक्यूपाई कस्मीर भारत का है रहेगा और हम उसको लेकर रहेंगे लेकर रहेंगे भाईयो बेनो हरियाना में छटे फेज में चुनाव होने वाला है आज पांचवे फेज का चुनाव है चार फेज का चुनाव समाप्त हो गया है आपको परिणाम जानना है क्या जानना है तो सुन लो चार फेज में नरेंद्र मोदी जी दो सो सत्तर सीटे प्राप्त करकर बहुमत प्राप्त कर चुके और पांचवे छटे सात मेंने चार सो पार कराना है और मैं आज कहता हूँ इस सहजादो और दामादो वाली कॉंग्रेस को 40 सीट भी नहीं मिलने वाली है भायो बेनो कॉंग्रेस पार्टी के सहजादे राहूल बाबा ने 24 के चुनाओ की सुरुआत भारत जोडो यात्रा ते की थी मैं आज आपको कहकर जाता हूँ चार जुन के बाद राहूल बाबा को कॉंग्रेस ढूंडो यात्रा निकालनी पड़ेगी कॉंग्रेस ढूंडो यात्रा दूर्बिन लेकर भी कॉंग्रेस दिखने वाली नहीं है 24 के चुनाओ में सिर्शा से लेकर सोन्य पत्तक पंचकुला से पलवल तक और हर जगे मोदी जी का विकास का कमल खिलने वाला है भायो बेनों यह दस साल में सबसे तेजी से विकास करने वाले राज्यों में से हमारा हरियाना है हरियाना की आर्थिक विकासतर आठ प्रतिसत है जी एस्टी सबसे ज़्यादा प्रतिव्यक्ति हरियाना कलेक करता है इस ओप डूइंग में हरियाना टॉप पर है चार सो विश्वकी फोर्चुन कमपनियों के कारेलाए अपने घुरगरा में बने हैं जब करें लुप प्रतिसत है जब करता है